दोस्तों, tata power की बात करें, स्टॉक फिर से करंट में आने लगा है और मुझे लग रहा है कि इस बार ये तेजी से फिर से बढ़ना शुरू होगा और वैसा ही रिटर्न दे सकता है जैसा स्टॉक ने कोविड काल में दिया था। आपको पता होगा स्टॉक 28 के आसपास था, वहां से जो दौड़ा तो 298 पे जाके रुका। तो ऐसा ही रिटर्न लोग अपेक्षा करें कि फिर से tata power कब देगा, तो अब धीरे धीरे वो समय आने लगा है। यहाँ पे एक बहुत बड़ी अपडेट निकल के आ रही है जिसको डिस्कस करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। साथ में यहाँ पे कुछ लेटेस्ट टारगेट भी निकल के आ रहे हैं, उन टारगेट को भी डिस्कस करने वाले। और एक बहुत बड़ी गुड न्यूज है tata power के लिए, क्या है वो गुड न्यूज, उसको भी डिस्कस करने वाले। वैसे अगर आप देखें तो पिछले 6 से 12 महीने हो गए tata power के स्टॉक में हमने बिल्कुल तेजी नहीं देखी और लोग काफ़ी ज़्यादा परेशान भी हो गए। जिन्होंने tata power में इन्वेस्टमेंट किया उनको लगता है कि हमारा निवेश तो बिल्कुल एक तरह से यहाँ पे फंस गया, यहाँ पे कुछ होने वाला हमारा नहीं है। लेकिन अब जल्दी यहाँ पे पॉजिटिव संभावना बनने की सिग्नल आने शुरू हो चुके हैं। तो इन सारी बातों को समझेंगे इस वीडियो के माध्यम से। और क्या tata power में ये इन्वेस्टमेंट का सही मौका है, क्या इस समय में दाव लगाना चाहिए, क्योंकि स्टॉक काफ़ी समय से बिल्कुल दौड़ा नहीं है। तो इन सारी बातों को समझेंगे इस वीडियो के माध्यम से। सबसे पहले अगर हम बाजार की बात करें तो बीएसई सेंसेक्स आज 62,626 के स्तर पे क्लोजिंग दी है, जहाँ पे हमने 208 पॉइंट की गिरावट देखी है, यानी 0.33% गिरा हमारा बीएसई सेंसेक्स। और पिछले कुछ ट्रेडिंग सेशन से हम देख रहे हैं कि बाजार में हमें तेजी देखने को नहीं मिल रही है, बल्कि यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग हो रही है। और इसके पीछे वजह है बाजार के ऑल टाइम हाई पे चले जाना। लगातार बाजार दौड़ने के बाद यहाँ पे रेस्ट के मोड में है, यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग हो रही है और ये लाजमी भी है। स्टॉक में काफ़ी ज़्यादा तेजियाँ बन चुकी थी, ऐसे में लोग अपना प्रॉफिट बुक तो करेंगे ही। दूसरी तरफ देखें तो आज बाजार में हमने देखा है कि एफआई और डीआई दोनों ही बिकवाल बने। इससे बात समझ में आ रही है कि अभी थोड़ा दबाव और जारी रह सकता है, लेकिन उसके बावजूद भी आज tata power के स्टॉक ने कमाल किया है और काफ़ी अच्छी तेज़ी बताई है। गिरते बाजार में इसने शानदार काम किया है। आप देख सकते हो स्टॉक की शुरुआत 224 पर हुई और लो बना 223 का, यानी इंट्राडे में हमने कुछ गिरावट भी देखी, लेकिन जो हाई है वो 230 का है, यानी काफ़ी दिन के बाद बड़ा मूवमेंट देखने को मिला स्टॉक के अंदर, लगभग सात रुपये का। स्टॉक की क्लोजिंग 228 पर रही, जहाँ पे हमने 1.96% की शानदार तेजी देखी है। पिछले एक साल के हिसाब से देखिए स्टॉक फिलहाल अभी 0.95% की तेजी दिखा रहा है, यानी स्टॉक वहीं पर है जहाँ पे एक साल पहले था। सिक्स मंथ के हिसाब से भी फिलहाल इसमें 2.62% की गिरावट है और यहाँ पे अगर हम इसको वन मंथ के हिसाब से भी देखें तो 0.24% की गिरावट है, लेकिन निचले लेवल से देखें तो स्टॉक के 2.42% की हमें तेजी देखने को मिली। वैसे अगर आप देखें तो स्टॉक की जो लेंथ है आपको 220 से 230 के बीच में ही दिखाई देगी पिछले एक साल में, और इसी वजह से लोग काफ़ी ज़्यादा इसमें परेशान भी हो गए थे। आज बहुत दिन के बाद वॉल्यूम में ज़बरदस्त उछाल देखने को मिल रहा है। आप देख सकते हो पिछले एक महीने पहले इसका 91 लाख का वॉल्यूम था, वन वीक पहले इसका 88 लाख का वॉल्यूम हुआ था और कल इसका वन करोड़ का वॉल्यूम हुआ था, यानी वॉल्यूम थोड़ा थोड़ा बढ़ना शुरू हो गया, लेकिन आज वॉल्यूम दुगना हो चुका है, कल से टू करोड़ का वॉल्यूम हुआ। और ये इशारा है कि अब tata power में खरीदारी शुरू हो चुकी है और अब ये स्टॉक यहाँ पे दौड़ सकता है। इसके बीच में अगर आप देखें तो एक्सचेंज की तरफ से क्लेरिफिकेशन मांगा गया था tata power से, क्योंकि मीडिया में रिपोर्ट निकल कर आई थी कि tata power ओडिशा में बहुत बड़ा इन्वेस्टमेंट करने जा रहे हैं, यानी एट से लेकर नाइन ट्रिलियन इन्वेस्टमेंट करने वाले हैं तो यहाँ पे क्लेरिफिकेशन मांगे उनसे, क्या ये जो मीडिया में रिपोर्ट निकल के यह सच है। अब एक्सचेंज के इसी सवाल के ऊपर क्लेरिफिकेशन दिया गया है tata power की तरफ से। tata power का कहना है कि हमने यहाँ पे फाइनेंशियल ईयर 2020 और 21 के बीच में फोर डिस्कॉम उड़ीसा के हमने लिए थे और उसके अंदर हमने इन्वेस्टमेंट के लिए यहाँ पे जो संभावना तलाशनी शुरू की है। तो आने वाले समय में हम उसके अपग्रेड करने के लिए उसमें और एक नए नेटवर्क, नई टेक्नोलॉजी और कस्टमर सर्विस और ये सारे के सारे करने के लिए ऑलरेडी उसमें हम सिक्स थाउजेंड करोड़ रुपीज़ का इन्वेस्टमेंट करने जा रहे हैं और ये लगातार और आगे होगा, यानी मेक इन इंडिया के तहत और इसमें जो नई पॉलिसी होगी उसमें भी हम उसमें इन्वेस्टमेंट करेंगे। यानी कुल मिला के उन्होंने इस बात को माना है कि हम इन्वेस्टमेंट करने वाले हैं उड़ीसा में। और ऑलरेडी हमने पिछले दिनों डिस्कस भी किया, उन्होंने एक उड़ीसा का पूरा डिस्कॉम है जो ग्रीन एनर्जी के माध्यम से वहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी देना शुरू कर दिया है और आने वाले समय में ऐसे ही ग्रीन एनर्जी के सेक्टर में और भी नई संभावना तलाशी जाएगी उड़ीसा में। साथ में कंपनी की तरफ से ये भी कहा गया कि आने वाले समय में ईवी चार्जिंग भी लगाए जाएंगे। तो कुल मिला के यहाँ पे tata power की तरफ से जवाब आ गया है कि हम उड़ीसा में इन्वेस्टमेंट करने जा रहे हैं। एक बड़ी गुड न्यूज और निकल के आ रही है tata power के लिए। जैसे कि आपको पता ही होगा एचडीएफसी और एचडीएफसी बैंक का मर्जर होने जा रहा है और ये 2023 में हो जाएगा मर्जर। उसके बाद में यहाँ पे एचडीएफसी की जगह tata power ले सकता है, यह एक प्रबल दावेदार है। तो ये आप आने वाले समय में आप देख सकते हो कि ये इसकी जगह लेगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो नोवा वेल्थ की तरफ से जो यहाँ पे एनालिसिस किया गया उसमें कहा जा रहा है कि Pidilite industries, LTI Mindtree, Ambuja cement और tata power इसके प्रबल दावेदार है जो एचडीएफसी को रिप्लेस कर सकते हैं। और इसमें जो सबसे बड़ा नाम निकल के आ रहा है वो tata power का, यानी आने वाले समय में tata power में एक और बड़ा नया इन्वेस्टमेंट की शुरुआत होगी। क्योंकि जब आप समझ सकते हो कि एक अच्छी जगह पे पोजीशन में पहुंच जाता है स्टॉक, तब आप समझते हो कि निफ्टी फिफ्टी में जगह आने का मतलब ये हो जाता है कि वहाँ पे लोगों का इन्वेस्टमेंट बढ़ना शुरू हो जाता है और इसीलिए आने वाले समय यहाँ पे एक और अच्छी तेजी आनी शुरू हो जाएगी। बहुत सारे म्यूचुअल फंड है जो ऐसे स्ट्रॉन्ग स्टॉक के अंदर ही निवेश करते हैं, तो ऐसे में tata power में इन्वेस्टमेंट आना शुरू होगा तो tata power में और तेजी की संभावना बननी शुरू हो जाएगी। अब यहाँ पे देख सकते हो tata power का स्टॉक जो एक समय मल्टी बैगर साबित हुआ 2022 में, जिसने 218% का ज़बरदस्त रिटर्न दिया था दो साल में, वो फिलहाल अभी पिछले एक साल से लोगों को काफ़ी ज़्यादा परेशान कर रहा है। 71 का स्टॉक आप देख सकते हो 228 के आसपास गया था। अब यहाँ पे स्टॉक देख सकते हो कि बहुत नीचे है और इस समय देखें तो स्टॉक के अंदर लोगों की फिर से धारणा बनने की कब ये स्टॉक फिर से दौड़ना शुरू होगा। फिलहाल tata power के स्टॉक की बात करें, यह अपने 5 डेज, 20 डेज, 50 डेज और 100 डेज मूविंग एवरेज से ऊपर ट्रेड कर रहा है, लेकिन 200 डेज के नीचे अभी ट्रेड करता हुआ आपको दिखाई देगा। tata power के क्वार्टर टू के रिजल्ट की बात करें तो 85% का जंप देखने को मिला है हमें नेट प्रॉफिट में, जो आप देख सकते हो कि इस बार 935.18 करोड़ रुपीज़ के आसपास रहा है, जबकि पिछले साल सेम क्वार्टर में ये 505.66 करोड़ रुपीज़ के आसपास था। तो काफ़ी शानदार इस बार प्रॉफिट दिखाया कंपनी ने। इस बार जो कंपनी की टोटल इनकम है fourteen thousand one hundred eighty one crore के आसपास रही है, जबकि पिछले साल सेम क्वार्टर में ये ten thousand one hundred eighty seven crore के आसपास थी।
अब यहाँ पे देख सकते हो कि मनोज डालमिया जो प्रोफेशन इक्विटीज के फाउंडर और डायरेक्टर है, उनकी तरफ से कहा गया कि tata power को पिछले दिनों कुछ रैली का बेनिफिट मिला था जो कोल प्राइस की वजह से, जहाँ पे आप देख सकते हो काफ़ी ज़्यादा उसका बेनिफिट मिला क्योंकि इनकी खुद की भी कोल माइंस है और इस वजह से देखें तो इनको काफ़ी अच्छा प्रॉफिट देखने को मिला करीब 935 करोड़ बीच का। अब यहाँ पे आप देख सकते हो कि आने वाले समय में स्टॉक की प्राइस में तेज़ी की संभावना बन रही है और उनका कहना है कि आने वाले समय में इसमें हमें जो टारगेट है वो 300 तक ये स्टॉक जाता है वो दिखाई दे सकता है और उसके बाद में जो इसके टारगेट है वो 350 से लेकर 400 के देखने को मिल सकते हैं, यानी लॉन्ग टर्म टारगेट 400 का है। तो इस लेवल पे खरीदारी की जा सकती है, यानी इस लेवल से अगर आप देखें तो आपकी जो प्राइस है वो दुगना होती हुई दिखाई देगी। ये मनोज डालमिया का एक तरह से कहना है। तो कुल मिला के आप इन्वेस्टमेंट के बारे में यहाँ पे सोच सकते हैं। टिप्स टू ट्रेड के अभिजीत की तरफ से भी यहाँ पे इसमें खरीदारी की सलाह दी जा रही है। उनका कहना है कि काफ़ी मजबूत लग रहा है कारोबार और जिस तरह से कंपनी का बिजनेस मॉडल आगे बढ़ रहा है, कंपनी लगातार नए प्लान पेश करे, उस हिसाब से आने वाले समय इसमें अच्छी संभावना बन सकती है। लेकिन उनके हिसाब से जो इसकी फिलहाल रेंज है, जैसे वो 210 से लेकर 235 के आसपास है, तो आपको 210 के आसपास खरीदारी करनी चाहिए और आने वाले समय इसकी जो प्राइस है कुछ सप्ताह के बाद आपको 270 से लेकर 295 के आसपास जाते हुए दिखाई दे सकते हैं, यानी स्टॉक 300 के आसपास जा सकता है, जो पुरानी इसकी हाई है उसके आसपास पहुंच सकता है। तरफ अगर आप देखें तो बोनंजा पोर्टफोलियो के सीनियर इक्विटी रिसर्च एनालिस्ट जितेंद्र उपाध्याय का कहना है कि यहाँ पे tata power के बिजनेस को देखें तो उसमें काफ़ी ज़्यादा पोटेंशियल है कि आने वाले समय इसमें और अच्छी हमें तेज़ी देखने को मिल सकती है, क्योंकि कंपनी रिन्यूएबल एनर्जी सेक्टर में बहुत तेज़ी से आगे बढ़ रही है और साथ में गवर्नमेंट की तरफ से प्राइवेट सेक्टर को जिस तरह से प्रमोट किया जा रहा है, सपोर्ट किया जा रहा है, उसका फ़ायदा tata power को मिल सकता है और इसमें tata power एक बड़ा रोल निभा सकता है। दूसरी तरफ इलेक्ट्रिक व्हीकल के ऊपर tata power बहुत तेज़ी से आगे बढ़ रही है, लगातार उनका कारोबार बढ़ रहा है और आप देख सकते हो कि उन्होंने करीब 1000 प्लस और चार्जिंग स्टेशन इस्टेब्लिश कर लिए, आने वाले समय और भी बढ़ेंगे उसमें। तो जिस तरह से इनका इलेक्ट्रिक व्हीकल के ऊपर कामकाज तेज़ी से बढ़ रहा है, दूसरी तरफ सोलर पंप्स और सोलर एनर्जी के ऊपर कंपनी काम कर रही है, निवेश की सलाह दी जा रही है। आप देख सकते हो कि उनके तरफ से भी लॉन्ग टर्म के लिए इसमें tata power में निवेश की सलाह दी जा रही है। तो आप देख सकते हो कि रिसर्च एनालिस्ट वो लगातार यहाँ पे बाइक की कॉल दे रहे हैं tata power में और वाकई में tata power मजबूत है। दूसरी तरफ अगर आप देखें तो tata power ने ओडिशा में तो इन्वेस्टमेंट किया ही है, लेकिन उनका जो प्लान है आने वाले पाँच साल में वो सेवेंटी फाइव थाउजेंड को भी इसका बहुत बड़ा इन्वेस्टमेंट करने जा रहे हैं, यानी नेट जीरो कार्बन पॉलिसी पे जाना चाहते हैं। यानी जो इन्वेस्टमेंट होगा उसके हिसाब से कंपनी ने अपने हिसाब से 2045 का गोल सेट कर दिया कि 2045 तक वो अपने पूरे बिजनेस को नेट जीरो कार्बन पॉलिसी पे लेके जाने वाले हैं। जितना भी फिलहाल जो उनका जो पोल्यूशन करने वाला बिजनेस है, चाहे कोल से बिजली बनाने का काम, वो सारा बंद होगा। तो कुल मिला के सरकार का भले ही गोल 2070 का हो, लेकिन tata power ने अपनी तरफ से 2045 का गोल सेट कर दिया। आने वाले 2045 तक पूरी तरह से वो जीरो कार्बन पॉलिसी पे जाएंगे और पाँच साल में वो सेवेंटी फाइव थाउजेंड करोड़ का ग्रीन एनर्जी के सेक्टर में निवेश करने जा रहे हैं। ये एन चंद्रशेखरन की तरफ से बड़ा बयान दिया गया है। यानी कुल मिला के tata power का विजन क्लियर है और ये आने वाले समय स्टॉक एक बड़ा मल्टीबैगर बन सकता है। तो इस समय नजरिया लॉन्ग टर्म का लेकर निवेश किया जा सकता है। tata power आने वाले समय आपको मालामाल कर देगा। सिर्फ तीन साल का स्टॉक को होल्ड कर सकते हैं आप, तो ये आपको वन थाउजेंड का टारगेट दिखा सकता है। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से बारे ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friend.